Hello everyone, Hi, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों, मेरा नाम है उर्विशी जोशी and ये है मेरा चानल 233 High Priestess दोस्तों आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक है Manifest Whatever You Want Manifest करें जो भी आप चाहते हैं तो YouTube पे बहुत सारे वीडियोस हैं Manifestation को लेके और उसमें बहुत सारे वीडियोस बहुती वीर्ड और इनलॉजिकल भी हैं अब मैंने भी जरनी में बहुत सारी चीज़े Manifest कर रही हैं और मैंने ये देखा कि शुरू शुरू में छोटी छोटी चीज़े Manifest हो रही थी मतलब जब ये Awakening Process स्टार्ट हुआ तो शुरू में जो भी छोटी मुटी चीज़े होती हैं मैं सोच रही हूँ और वो चीज़ अपने आप हो रही है ठीक है और फिर धीरे धीरे मैंने देखा कि बड़ी चीज़े Manifest हो रही है और अब मैं देख रही हूँ कि कोई भी चीज़ बहुत जल्दी Manifest हो रही है लाइक मैं आज सोचू वो शान तक हो रही है मैं आज सोचू या कल तक हो जाती है तो ये हुआ कैसे बेसिकली जैसे Manifest कराने कि ये इतने सारे वीडियो बना रखें कि आप ऐसा लिखो ये नंबर लिखो ये करो वो करो तो क्या ये सब करने से चीज़े Manifest होती है आप किसी अच्छे पार्टनर को चाहते हो तो क्या ये सब लिखते रहने से आपको अच्छा पार्टनर मिल जाएगा आप को अच्छी जॉब चाहते हो तो क्या आप ये जो numbers या जो पानी की तुनिया भर की जो techniques उल्टी सीधी से खाई जाते हैं कि सरफ ये करने से वो चीज आपको मिल जाएगी हो भी सकता है कि चलो मिल भी गई पर अगर आप उस चीज के लाइक ही नहीं हो आपने कोई partner को manifest करने के लिए आपने techniques लगाई YouTube पे देखके या कोई आपने water technique या कोई number technique लगाई और आपने ऐसे बंदे को मतलब पा लिया जैसे तैसे करे के या आपने ऐसी जॉब भी पा लिए, तो क्या आप उस बंदे के लायक हैं, परवर्सन के लायक हैं, या आप क्या उस जॉब के लायक हैं, वो तो चलेगा ही नहीं, वो चीज चलेगी ही नहीं, वो नौकरी से निकाल दिया जाएगा, वो बंदा आपको छोड़के दला वो मैं आपके साथ यहां पे शेयर कर देती हूँ I hope कि यह चीज़े आपको मदद कर पाएं ठीक है जैसे मैं आपको बोल रही थी कि आजकल मैं महसूस कर रही हूँ कि जो भी मैं सोच रही हूँ वो बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो जाता है जैसे मैं आपको बताती हूँ अभी रीसेंट में क्या हुआ 2009 में मैंने एक स्कूटी ली थी और रिशी केश में और फिर मैं याँ बैंगलोर भी लियाई थी और अब वो काफी पुरानी हो गी है तो मैंने अपनी स्कूटी को देखा और सोचा है कि अब इसको नब बेज देना चाहिए सेल कर देना चाहिए और मैं नहीं स्कूटी खरीदूगी तो फिर मेरे दिमाग में आया कि इसको सेल कर देना चाहिए कैसे सेल करें, फिर मैंने ऐसी सोचा, यूनिवर्स कुछ करो आप, इसको बेचना है मुझे, अभी आज मैंने सुबह ही सोचा था ये बात को, और दिन में क्या हुआ, मैं अपने घर के बाहर खड़ी हूँ, इतने में एक परसन आया, पडोस की घर से, वो उनकी घर में, उनका होटेल है, हमारे परोसियों का, तो उनका वो कुछ वेटर या कुछ होगा वहाँ पर, आया, और वो मेरी स्कूटी को देखने लगा, और उसमें मुझे बोला कि, आपको ये बेचनी है, आपको सेल करनी है ये, तो I was like, oh my god, आथ सुबह ही मैंने सूचा, और आफ्टरनून म मैंने और अभी महसूस किया recently, कि जैसे जो भी चीज मैं सोच रही हूँ, वैसे ही वो जल्दी से जल्दी manifest हो रही है, और मैं ये सोचती हूँ कि powers के साथ responsibility भी आती है, तो कुछ भी चाहने से पहले, या कुछ भी manifest करने से पहले आप देखें, कि कहीं आप कुछ, ऐसा तो न कुछ चाहा रहे हो, ऐसा तो नहीं कुछ चाहा रहे हो, ऐसा तो नहीं कुछ पाना चाहा रहे हो, जो कि कर्मों को खराब करता हो, इस चीज को लेके भी मेरे अंदर awareness है, मतलब power के साथ responsibility भी आती है, और अगर ऐसी कोई power है कि आप जल्दी manifest कर सकते हो, बट एक awareness भी होनी ची हो, तो इस चीज को लेके भी मैं थोड़ी aware रहती हूं, बट हाँ, जो एकदम से जो छोड़ी जोड़ी चीज़ें बड़ी जल्दी manifest हो रहे हो, उसकी happiness को मैं enjoy कर रही हूं, ओके, सो आज का जो ये वीडियो है, manifest whatever you want, और जो मैं आपको बता रही हूं कि मैं fast manifest कर पा रही हूं चीजों को, और मुझे awareness भी है कि क्या मुझे manifest करना है, और क्या नहीं चाहना है, क्योंकि कुछ ऐसा ना चाहा बैठो, जो कि आपके खर्म को खराब खर रहा हूं, तो awareness भी चल साथ साथ, तो कैसे हुआ ऐसे कि मैं जल्दी से चीजों को manifest कर पा रही हूं, बहुत जल्दी, जैसे मैं आपको बताया कि सुबह मैंने सोचा स्कूटी बेचनी है, और afternoon में ही कुछ घंटे के बाद बंदा आके person आके बोल रहा है कि आपको स्कूटी बेचनी है, ऐसी बहुत कि मैं आपको क्या बताऊं, मतलब I was like my god universe, इतना fast, तो अब मैंने अपने life को टटोला कि ऐसे कैसे हो रहा है, कि इतनी जल्दी कैसे manifest कर पा रही हूं, कि आज सोचो दो दिन में, आज सोचो दिन में, यह शाम तक, कि कैसे manifest हो पा रहा है, जल्दी जल्दी, ठीक है, इस बात क समझने के लिए मैंने अपनी life को पीछे पलट के पूरा देखा, मैंने देखा कि 2008 और 2009 एक ऐसा time था, जहां पर मैं बहुत जल्दी चीजों को manifest कर पा रही थी, उस time period में मेरा Scorpio sign active वो रखा था, ठीक है, Scorpio sign 8th number का sign है, और साथ में यह 8th house को भी represent करता है, और 8th house जो है transformation को, manifestations को, chakras को, इन सब चीजों कुंडेलीनी शक्ती को भी represent करता है, तो 2008 और 2009 में मेरा Scorpio sign active हो रखा था, 8th house active हो रखा था, 8th sign जो है 8th house को भी represent करता है, तो उस time period में मैं जो भी सोच एकदम से वो चीजे हो जाती थी, और मुझे इतनी happiness महसूस होती थी, जैसे पता नहीं time period में वो चीजे मिल तो रही थी, मैं happiness को experience कर रही थी, पर वो चीजे फिर समलने पा रही थी, वो छूट रही थी, ठीक है, एक समय के बाद, ठीक है, तो अपनी high vibration से मैंने चीजों को achieve तो कर लिया, उसको enjoy तो कर लिया, लेकिन वो चीजे समलने पाई, long term तो नहीं चल and 10 गया, 11 गया, planetary situations भी change हुई, वो चीजे जाके manifest हुई, 2019, 2020 के करी, 10 साल बाद, वो चीजे manifest हुई, ठीक है, 10 साल के बाद, अब 10 साल के बाद, वो चीजे manifest हुई, तो एक दिन मैंने बैठ के सोचा कि ये खयाल, जो healer, counselor वाला जो है, ये तो 10 साल पहले, एक बार मैं train में बै मेरे दिमाग में आया कि मैं बहुत अच्छा communication counselor बन सकती हूँ, या काश मैं एक healer होती है, ऐसे से कुछ के, पर इस चीजे को manifest होने में 10, 11, 10 साल से जादा कैसे लग गए, क्योंकि अगर हमारे दिमाग में इतनी उटपटांग thoughts चल रहे हैं, इतनी negativity चल रही है, दिमाग stress से बहरा हुआ है, लोगों के behavior से effect हो रहा है, हर वक्त mind जो है, वो कचरे से बहरा पड़ा है, तो आप जो भी चाहते हैं, वो बहुत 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 देर में manifest होता है, आप अपने goal को focus ही नहीं कर पाते हो, तो मुझे समझ आया कि जो चीज 2010 में ही, वो जाके manifest हो रही है 2019-20 में, क्यों इतनी देर लगी? क्योंकि दिमाग में इतना unnecessary stuff इतने सालों तक पड़ा हुआ था, यही नहीं पता था कि इनको साफ करना चाहिए, तो वो साफ होता, तभी तो goal की तरफ फूरी focus हो पाती ना, लेकिन 2020 में यह चीज मुझे clear हो गई, कि जब तक हम अपने mind के क exactly चाहिए क्या, तब तक हम उस चीज को हासिल नहीं कर सकते हैं, अब क्या हुआ, 1920 में जब धंग से मेरी जागरती हुई, तो मैंने self को priority पर रखना शुरू कर रहा, मैंने serious रहना, अपने आपको seriously लेना शुरू कर रहा, मैंने देखा लोग भी मुझे seriously ले रहे हैं, ठीक है हर लेवल पर, lower chakra उसको heal किया, अभी heart chakra पर मैं अपनी energy को cleanse करने की कोशिश कर रही हूँ, तो मैंने ये देखा कि जो भी सोच रही हूँ, वो पहले तो चलो 15, 20, 25 एक महीने में manifest होता था, अब तो दो दो दिन में manifest हो रहा है, यानि कि व्यक्ती जितना जादा अपना शुद कर रही है, कौन सी चीज उसको pain दे रही है, वो दुसरों को blame करने की जगा, खुद के अंदर जाक के उस चीज को ठीक कर रहा है, मैं देख रही हूँ, वो बंदा manifester बन रहा है, और इतनी जल्दी जल्दी उसको वो चीज मिल रही है, तो ये है actual तरीका, किसी भी चीज को manifest क करने का, जो भी आप चाहते हो, कि you have to focus on yourself, आपको self पे focus करना होगा, self love में आना होगा, awareness से खुद को देखना होगा, सारे कच्रे को mind से release करना होगा, शुदी करन जब जब आपका होगा, पहले छोटी छोटी चीज़े manifest होगी, जब आप अपना और शुदी करन करोगे, तो बहुत बड़ी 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 और एक दिन वो चीज़ manifest होगी, जिसके लिए आप यहाँ पे reincarnate होगे, सी हमारी soul की कुछ desire होती है, और उस desire के पीछे वो यहाँ पर आती है, तो वो desire भी fulfilled होगी, जब आप एक बहुत अच्छे level का शुदी कर लोगे, तो यह था मेरा आज का वीडियो, I hope आप लोगों का अच्छा लगा हो, तो focus करना self पे, focus करना अपने शुदी करण पे, जितना जादा आपका mind से कचरा release हो रखा है, जितना जादा आपके chakras cleanse है, जितनी जादा आपकी औरा साफ है, उतना जादा आप कुछ भी प्राप्स कर सकते हो, जो आप कुछ समय का, खुद पे काम करने का ये process है, बाद में ये habit बन जाएगी, और फिर देखना मजे ही, मजे, तो आज मैंने आपको real technique बताई है, manifest करने की, वो shortcut technique जो YouTube पे बताई जाती है, वो गलत है, अगर उस तरीके से कुछ manifest हो भी जाता है, तो वो टिकेगा नहीं, तो आज real technique बताईए, इसको अच्छे से सुनना इस वीडियो को एक दो बार, आपको समझ आ जाएगा, ठीके, और कुछ साल आपको खुद पे invest करने होंगे, फिर कमाल देखना, फिर heaven experience करना यहीं पे, ठीके, ये तब आज का वीडियो था, thank you so much, bye bye, take care.